हालो स्टूडेंट्स वेल्कम टू जाइफा क्लासेज तो स्टूडेंट्स इस वीडियो में हम सीखेंगे स्टूडेंट्स सबसे पहले यहां पर हम लोग एज्यू मीन मैथट के फॉर्मूला के नीचे स्टूडेंट्स को फॉर्मूला लिखते हैं ए पिलस सिग्मा एफाई यू आई अपॉन में सिग्मा एफाई और इन्टू में एच हमारा यहां पर क्या है क्लास साइस तो ज्यादा कुछ फरक नहीं पढ़ ला है दौनों फार्मूला को देखें अगर आप यहां यू आई डी आई की जगह यहां यू आई हो गया है और इन्टू में एच आ गया है एच हमारा क्या है क्लास साइस तो इस्टूडेंट्स यह डेटा हमने इसलिए लिया है ताकि आपको स्टेव डिवीशन मैथड भी अच्छे से समझ में आए ठीक है इस डेटा पर ह हमने आपको बदाया था जब हम एच्छाइज में मैथड वाला फार्मूला पढ़ रहे थे कि एक साइस मेंसे एक मीन को हम एच्छाइव करते हैं और यह मीन यह एक साइस सेंटर में होना चाहिए अगर आपके एक साइज जो है उनका नंबर एविन है वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स यहां पर एविन थे तो दो मीन हम चूज कर सकते हैं दो मैसे माला दो मिलेंगे हमें एजियूम के तौर पर हम दो नंबर हमें मिलेंगे लेकिन उस मैसे चूज एक ही करना होता है ठीक है तो हम 62.5 भी कर सकते वहां पर भी हमने आपको बताया था और 47.5 तो हमने किया ही था तो आप 62.5 करके देखिए और उस सिफ मीन निगा लिए 62 ही मीन आएगा उससे भी और इस डेटा का 62 ही आएगा ठीक है तो यह हमारा डेटा है हम क्या करेंगे कि जो हमारे डी आई जब आ जाए तो यहां पर ह मैं रुखना है हमें डी आई ए अफ फाई पे इस्टेप डिविएशन मेटड में नहीं जाना है इस्टेप डिविशन मेटड में मैं डी आई अफई नहीं करना हम डियाई पर रोख जाएंगे अच्छा एक चीज और मैं आपको बता दू कि जब आप डियाई को देख रहे हैं माइनस 30 माइनस 15 0 15 30 45 तो यह सारी डियाई 15 से डिविजिबिल है हैंगे नहीं देखिए हैंगे नहीं 15 से डिविजिबिल बिलकुल है और हम दूसरी तरफ देखें तो हमारा क्लास साइज जो है वह भी 15 है या नहीं हमाला है एच की वैलू भी 15 है तो इन्हें हम 15 से अगर हम डिवाइट कर दें तो यह जो वैलू आएगी वह और ज्यादा छोटे नंबर लाएगे और जब यह नंबर और छोटे हो जाएंगे तो वह जो नई चीज आएगी उसी को हम कहेंगे यू आई यू आई एफाई करना और अजान हो जाएगा यह स्टेफ डिवेशन मेटल हम तब यूज करते हैं जब Di में भी बड़े number आ जाते हैं ठीए Di में भी बड़े numbers आ रहे हूं तो फिर हम step deviation method पह जाते हैं step deviation method दे calculation और जाधा आसान हो जाती है म 뚝े ऊहीं हम यह data लेते हैं और Di से आगे कैसे बनना वह बताते हैं तो इसको आणपर रफ तो यह हमारा data वही आगया यह फार्मूला भी हम अभी डिराइफ करेंगे तो स्टुडेंट्स यहां पर देखिए डियाई आ गया और यह सारे डियाई हमारे आ गये अब हमने आपको क्या बताया कि यू आई नेका दिया और यू आई के लिए क्या करना है कि डियाई को कि डिवाइड कर देना है एच से क्योंकि सारे के सारे डियाई इस क्लास साइज से डिवाइड डिविजिबल है तो 15 से 30 को डिवाइड करेंगे तो आएगा माइनस टू फिर इसको डिवाइड करेंगे तो माइनस वन इसको डिवाइड करेंगे जीरो इसको डिवाइड करेंग 1 इसको डिवाइड करेंगे 2 इसको डिवाइड करेंगे 3 अब यहां क्या करेंगे UIFI यहां हमें करना है UIFI जैसे हम DIFI कर रहे थे अब हम करेंगे UIFI तो FI यहां पर है तो 2 to the 4 minus 4 3 बन्जा 3 minus 3 7 0 से multiply करेंगे 0 यह रहेगा 6 बन्जा 6 फिर देखिए 2nd 6 6 2 12 और यह 6 3 18 तो यह आगे हमारे पास UIFI तो स्टूडेंट्स यह हां बल अगर हम सिग्मा यू आई अफाई निकाल लें अगर तो यह क्या आने वाला है तो माइनस 4 माइनस 3 माइनस 7 हो गया और 12 और 18 हमारे पास 30 और यह 6 36 तो 36 माइनस 7 29 आगया हमारे पास यह सिग्मा यू यू आफाई आगया हमारे पास 29 अब देखिए अगर हम एफाई हमारे पास 30 सिग्मा यू बार निकाल लें तो हमें फार्मूला यह लिखना पड़ेगा सिग्मा अब देखिए यहां पर जो हम पढ़ना है वो पढ़ना है रिलेशन रिलेशन बिट्वीन एकस आई एंड यू आई अब देखिए यहां पर क्या करते हैं हम लोग की यू आई को आप क्या लेख सकते होृ आई को आप क्या लेख सकते हो सिग्मा एफ़ई यू आईक एकसाई वाइनस अपान में और यहीं तो लिटाए और इसके अपान में है सिग्मा एफ आई ठेक है स्टुरेंट्स अब देगें इस सिग्मा एफ या को अगर हम अंदर मल्टिप्लाई करा दें तो यह क्या हो जाएगा यू आई यू आई नहीं सोरी यह यू बार चल्दा है इदर यह थोड़ी सी मिस्टेक यह यू बार चल्दा है ठीक है U bar यह अंदर multiply करेगा तो क्या हो जाएगा sigma fi xi minus sigma fi into a upon h और इसके upon में चल रहा है sigma fi अगर हम इसको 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 हम यहां पर लिख सकते हैं जो लोग जानते हैं तो यह यहां पर आजाएगा इसके नीचे वन लगा लेंगे ना तो यह वन वाला multiply करेगा सबसे उपर और यह यहां पर multiply करेगा तो यह हो जाएगा you are equal to इसको हम लोग एक लाइन और लिख लेता है sigma fi xi minus sigma fi a upon में माइनस सबस्क्राइब करेगा तो उपर कोई फरक नहीं पड़ेगा और एच इन्टू sigma fi ठीक है अब हम यह क्या करेंगे कि ह को हम अलग लिख लेते हैं यू बार equal to one upon h ऐसे लिख सकते हैं और यह सिग्मा fi इसको भी दे देंगे निमेरेटर को और इसको भी दे देंगे तो यह हो जाएगा sigma fi xi upon में sigma fi minus sigma fi a upon में sigma fi अब देखें sigma fi xi upon में sigma fi यह क्या हमारा यह हमारा एक्स बार नहीं है भाई x bar का तो formula यही था ना x bar का formula यही था तो इसको हम लिख सकते हैं u bar equal to one upon h इसको लिख सकते हैं x bar और देखें यहां sigma fi से sigma fi cancel minus a बच रहा है यहाँ ठीक है students और इस h को इधर लियाओ यहां divide कर रहा है इधर आके क्या करेगा यू बार into h इधर रह जागा x bar minus a अच्छा यह यू बार था क्या यू बार यह नहीं था अब यू बार के जगा पर हम यह value नहीं रख रखतें सिग्मा एक आफ यू आइपन मैं सिग्मा एक फाई बिलकुल तो यहां पर हो जाएगा sigma fi यू आइपन मैं sigma fi इंटू मैं h और यह जो आपका राइट हैंड साइड है इसको हम ले आते हैं लेप्ट हैंड साइड तो यह दर आके करेगा पिलस इदर लगागा X बार और यह हमारा फार्मूला डराइब हो चुका है X बार इक्वल टू A पिलस सिग्मा एफाई यू आई अपॉन में सिग्मा एफाई इंटू H तो students यह फार्मूला हमारा डराइब हो गया step deviation method के लिए तो क्या फार्मूला हमारा आया है एक बार यहां और लिख देते हैं X इक्वल टू A पिलस सिग्मा एफाई यू आई अपॉन में सिग्मा एफाई इंटू में H तो जल्दी से नोट कर दीजिए इसका derivation हो गया पूरा फार्मूला सिग्मा एक्स बार है ये X बार इक्वल टू A पिलस सिग्मा एफाई यू आई अब आउन में सिग्मा एफाई इंटू H तो यहां पर करेंगे हम इसको रफ और फिर हम आगे फार्मूला में पता चल गया से हम लोग मीन निकालेंगे और देखेंगे हमारा मीन 62 आता है या नहीं तो रफ कर दिया जाए इसे इस्टूरेंट्स रफ कर दिया जाए चलिए इसको हम करते हैं रफ तो यहां पर अब हमें क्या करना है यह सम हमने यू आई आफाई का निकाल ही लिया था सिग्मा एफाई हमारे पास पहले से मौजूद है फार्मूला लगाते हैं यहां पर फार्मूला आया है है एक्स बार एक्वाल टू एपिलस सिग्मा एफाई यू आइपान में सिग्मा एफाई है इन्टू में एच तो एक्स बार एक्वाल टू एह हमारा था 47.5 पिलस ये सिग्मा FI UI हमारे पास आया 29 सिग्मा FI हमारे पास 30, H की वैलू हमारे पास 15, 15 बज़ दा 15, 15 तू दा 30 तो X बार इक्वल 47.5 पिलस 29 अबान 2 तो X बार इक्वल 47.5 पिलस डिवाइड करेंगे 21, 2, 4, 8 0.5 तो X एक्वल 2 इसे एड कर रहा है देखिए क्या आ रहा है 62 आ रहा है देख लीजे आप क्या आ रहा है 62 5, 10 का 0 1 को कैरी करेंगे यहाँ पर तो यह हो जाएगा 8, 4, 12 का 2 1 को कैरी करेंगे तो यह हो जाएगा आपके पास 4 and 1, 5 and 6 62 आ गया तो 62.0 लिखो यह 62 लिखो एक ही बात है मीन आ गया है फार्मूला आपके पास आ गया है तो यह था हमारा step deviation method जो की हमारा complete हो गया अब क्योंकि हम question number 6 तक कर चुके हैं exercise 14.1 में तो हम लोग 7 और 8 और जो आगे की question जो भी है मेरे ख्याल से 8 या 10 question है लगबग exercise 14.1 में तो हम assume mean method से करेंगे next video में wish you all the best